सो, जिसका आपको तो इंतजार था वो घड़ी आ गई है। Finally finally MIUI 12 का Redmi Note series में अपडेट रोल आउट होना इंडिया स्टेबल का शुरू हो गया है। यहाँ पे है मेरे पास Redmi Note 8 Pro और इसके अंदर latest MIUI 12 India stable update आ गया है, जो कि MIUI 0.0.3 आपको देखने को मिलता है एंड्रॉइड 10 के ऊपर बेस्ड। तो इसकी वीडियो में आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ क्या क्या अपडेट में देखने को मिला है, किस तरीके की अपडेट है। उससे पहले यार प्लीज अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे रेड कलर का बटन दबा दो। सो अरे यार इस साल के अंत तक हंड्रेड के करने का टारगेट है तो प्लीज कर देना और वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल भी मत जाना। यहाँ पर सबसे पहले आपको एक चीज बता दूं कि ये अभी बीटा टेस्टर लोगों के लिए आया है, तो अगर आप चाहोगे कि यार आप अपडेटर ऐप में चूज अपडेट पैकेज से अपडेट कर लो जाके, तो वो फिलहाल नहीं होगा, वो सिर्फ बीटा टेस्टर लोगों के लिए है, तो वो आपके नहीं होगा। अगर आप अपडेट करना चाहते हो तो आपको टी डब्ल्यू आर पी की हेल्प से अपडेट करना होगा। कैसे टी डब्ल्यू आर पी डालते हैं Note 8 Pro में, कैसे अपडेट करते हैं, उस पर पहले ही मैंने वीडियो बना चुका हूं, तो लिंक उसका मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में। यहां देख सकते हो व्हाट्स न्यू में तो चेंज लॉग मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि यार मैं बीटा टेस्टर नहीं हूं। मैंने यहां पे इसको टी डब्ल्यू आर पी की हेल्प से डाला है। और यहां पे आपको एक बार फिर से क्लियर करके दिखा दूं कि ये MIUI 11 MIUI 12 version जो देखने को मिलता है इंडिया स्टेबल, आपको ये ग्लोबल वाला देखने को मिल जाएगा। लेटेस्ट एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच जुलाई के साथ आता है और एंड्रॉइड 10 बेस्ड आपको ये देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आपको ऑल स्पेक्स में दिखा दूं तो कुछ इस तरीके से नॉर्मल स्पेक्स आपको देखने को मिल जाते हैं और ये आपको कुछ नॉर्मल इसी तरीके से देखने को मिलता है। आपको अबाउट फोन में चेंज्ड यहाँ पे यूआई देखने को मिल ही जाएगी, स्टोरेज वगैरह का नया वाला ऑप्शन देखने को मिल ही जाएगा MIUI 12 का, तो काफी अच्छा यहाँ पे देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा बैकअप एंड रीस्टोर, तो इसको भी एक तरीके से नया कर दिया गया है, जहां पे आप मोबाइल डिवाइस, कंप्यूटर डिवाइस दोनों का अलग से ऑप्शन देख सकते हो। अगर आपको कोई बैकअप करना है, कोई बैकअप को रीस्टोर करना है, तो ये सब का भी ऑप्शन इसके अंदर दे दिया जाता है। कंप्यूटर में आपको बैकअप करके रखना है तो उसका भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है, काफी कूल है। उसी के अलावा एक ये मी मूवर एप्लीकेशन आपने देखी होगी, तो इसको अब यहां से हटा दिया गया है इन बिल्ड एप्लीकेशन से, जो कि एक काफी अच्छा स्टेप किया है Xiaomi ने, क्योंकि एप्लीकेशन उसके बंद हो रहे हैं, तो इसको डायरेक्टली प्ले स्टोर के साथ कनेक्ट कर दिया गया है। ये मी मूवर अगर आप एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में जा रहे हो Xiaomi के और डाटा ट्रांसफर करना है तो उसके लिए यहाँ पे काफी अच्छा रहता है। तो इसको आपको आप बार डाउनलोड करना होगा अगर आप कभी यूज करो तो। तो ये एक काफी कूल ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर मैं आपको और सेटिंग में दिखाऊं उससे पहले देख लो तो कुछ इस तरीके की इसकी होम स्क्रीन यहाँ पे आपको नॉर्मल सी देखने को मिलती है। और यहीं पे एक चीज आप देख सकते होगे जिसकी आपको बहुत ज्यादा उम्मीद थी, बहुत ज्यादा आप लोगों को चाहिए था, वो यहाँ पे एंड्रॉइड बार वाली आपको एंड्रॉइड 10 की बार पिल देखने को उसके अंदर मिल जाती है।
ऑफिशियली अपडेट होते ही आपको कोई भी अलग से चीज़ इसके अंदर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको ऑटोमेटिकली ऑफिशियली देखने को मिल जाएगी, जो कि एक काफ़ी अच्छा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको कुछ एनिमेशन वगैरह भी इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो ओपनिंग क्लोजिंग अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस तरीके से देख सकते हो, आपको ये देखने को मिलेगा। और ये बार पेल भी आपको यहाँ पे वर्क करते हुए मिलती है, ऐसा नहीं है कि ये वर्क नहीं करती है। अभी फिलहाल तो बीटा टेस्टिंग में है तो थोड़ा थोड़ा आपको यहाँ पे लैग हो सकता है देखने को मिले, लेकिन फिलहाल आप देख सकते हो ये काफी ईजिली स्विच हो जाती है, तो कोई भी दिक्कत इसके अंदर भी नहीं है। और उससे पहले कि यार आगे आगे दिखाऊं तो वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाना। अब यहाँ पे तो अच्छी चीज थोड़ी सी आपको दिखा दी। अब यहाँ पे दिखाऊं कि अगर आप इसको इंस्टॉल करोगे तो आपके अंदर प्री इंस्टॉल ये कुछ एप्लीकेशन मिलेंगे। तो काफी घटिया एप्लीकेशन, बुकिंग वाला डब्ल्यू पी एस ऑफिस अच्छा है, हेलो ऐप, लिंक्डइन, जिली और मी ब्राउजर, ये सब आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है। तो इसको अभी तक इसमें से नहीं गायब हुआ है। आप हालांकि इसको I think uninstall कर सकते हो जाके और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन आप इसको इंस्टॉल करोगे तो मे बी आपको ये मिल जाए। उसी के अलावा जिनको कंसर्न है तो सिक्योरिटी ऐप लेटेस्ट अपडेटेड है, लेकिन क्लीनर ऐप अभी भी इसमें से गायब नहीं है। क्लीनर ऐप वही आपको क्लीन मास्टर वाला ही देखने को मिलता है। सिक्योरिटी ऐप में आई है तो नया आपको इंटरफेस दिखा दूं सिक्योरिटी ऐप का, जो कि आपको कुछ इस तरीके से मिलता है, जहां पे सिक्योरिटी स्कैन वगैरह में आपको ये नया वाला इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। और ये अवस्त के साथ पावर्ड है, ठीक ठाक है। और बैटरी एंड परफॉर्मेंस में आपको ये नया वाला ये बैटरी परफॉर्मेंस का देखने को मिल जाता है चार्ट, जहां पे आप अल्ट्रा बैटरी सेवर मोड भी देख सकते हो, दे दिया गया है और वह अच्छे से वर्क भी करेगा। बैटरी यूजेज स्टैट्स आपको ये नया वाला देखने को इसके अंदर मिल जाता है, तो ये भी एक काफी अच्छी चीज यहां पर रहती है। बूस्ट स्पीड का ऑप्शन दे दिया है, जो कि नया वाला एनिमेशन वगैरह इसके अंदर भी आपको देखने को मिलता है। थोड़ा सा नीचे आओगे तो डीप क्लीन, ऐप लॉक वगैरह का और डुअल ऐप्स का यहाँ पे डीप क्लीन का और व्हाट्सएप क्लीनर का ऑप्शन है। नीचे आपको game turbo, second space, share me का यहीं पे टेस्ट नेटवर्क और उसी के अलावा वीडियो टूल बॉक्स का भी ऑप्शन है, जहां पे आप कोई भी यूट्यूब की वीडियो को लॉक स्क्रीन पे भी आप चला सकते हो, स्क्रीन बंद करके भी, तो ये भी एक काफ़ी कूल ऑप्शन यहाँ पे रहता है। वो सब चीज़ आगे देख लेंगे। तो उससे पहले यार MIUI 12 का मेन हाईलाइट जो कि कंट्रोल सेंटर है, ये भी इसके अंदर परफेक्टली वर्क करता हुआ आपको बिल्कुल नया वाला देखने को मिल रहा है, जहां पे आप राइट से करोगे तो कंट्रोल सेंटर नीचे आएगा, लेफ्ट से करोगे तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल मिलेगा। उसी के अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपने देखा तो MIUI 12 चाइना वाले में यहाँ पे डेटा का ऑप्शन था, तो यहाँ पे डेटा नहीं है हमारे में, मोबाइल डेटा ऑन ऑफ करने का ऑप्शन है, ब्लूटूथ और फ्लैश लाइट का यहाँ पे दे दिया गया है। होपफुली आगे चल के इसको अपडेट करने का ऑप्शन दिया जाएगा, लेकिन फिलहाल तो यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है। आपको ये कुछ इस तरीके से कंट्रोल सेंटर भी मिल जाएगा। उसी के अलावा आप देख सकते हो MIUI 12 का वॉलपेपर लगा हुआ है, लेकिन इसके अंदर MIUI 12 का लाइव वॉलपेपर आपको नहीं देखने को मिलेगा। ये MIUI 12 के जो स्टैटिक वॉलपेपर हैं वो आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, जिनको आप लगा पाओगे। लाइव वॉलपेपर आपको अलग से ही इंस्टॉल करना पड़ेगा, कभी भी आपके में अपडेट से ऑफिशियली नहीं आएगा। वो सिर्फ Redmi K20 और उससे ऊपर के डिवाइसेस हैं, Redmi K20 Pro के और उससे ऊपर के डिवाइस, Redmi K20 में भी ये अपडेट आपको लाइव वॉलपेपर का नहीं दे रहे हैं, जो कि एक बहुत ही बुरी चीज़ है। उसी के अलावा वेदर ऐप यहाँ पे जो कि मेरा फेवरेट अपडेट है इसके अंदर, वो भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हो और जैसा वेदर रहता है उसके हिसाब से आपको देखने को मिलता है पूरा लाइव वाला। और या जब रेनिंग होती है तो इसमें रेन का भी आवाज़ भी आती है और एनिमेशन भी पूरा कूल कूल वाला आपको देखने को मिलता है। उसी के अलावा नीचे यहाँ पे रीजनल वेदर अपडेट करके आपको ये भी चीज़ देखने को मिल जाती है और यहाँ पे ये वेदर ऐप में आप और भी चीज़ें देख पाओगे, तो इसका भी ऑप्शन मिलता है। साथ ही साथ अगर आप दूसरा भी यहाँ पे ऐड करोगे तो आपको इस तरीके से लोकेशन देखने को मिल जाएगी। अगर मैं यहाँ पे दूसरी लोकेशन ऐड कर दूं और आपको स्टार्ट पेज पे भी देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आपको ये देखो कुछ इस तरीके से मिलती है। आप इसको इस तरीके से एनिमेशन भी आपको आता है। एंड अगर आपको कोई और भी ऐड करनी है तो यहाँ पे आपको इसके अंदर भी मैनेज सिटीज़ का पूरा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एक यूआई भी आपको दिखाता है एयर क्वालिटी इंडेक्स कैसी है, तो ये सब भी आपको विजिट में भी देखने को मिल जाता है और काफ़ी अच्छा यहाँ पे रहता है। उसी के अलावा आप बात कर लें कैमरा एप्लीकेशन की, तो जी हाँ, कैमरा एप्लीकेशन को भी, इसका यूआई को भी अपडेट कर दिया गया है। हालांकि कोई नया फीचर आपको नहीं देखने को मिला है। कैमरा यूआई में अपडेट आप देख सकते हो, थोड़े बहुत फॉन्ट टाइप के चेंजेस देखने को मिलते हैं। उसी के अलावा आप यहाँ पे ये मोर टैप वाला भी ऑप्शन आ गया है, इसके अंदर आप अलग से चीज़ें ऐड कर सकते हो और हटाना चाहो हटा भी सकते हो। उसी के अलावा यहाँ पे आपको एआई मोड वगैरह का पूरा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेटिंग्स ऐप आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। सेटिंग में चलेंगे तो वाटरमार्क का ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसी के अलावा नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है कस्टमाइज का, जहां पे आप फीचर्स लेआउट को कस्टमाइज कर सकते हो, क्या चीज आपको मोर टैब के अंदर रखनी है। अगर मैं चाहूं ये सब चीज को मोर टैब में रख देता हूं और बाहर सिर्फ दो चीज रहेगी। उसी के अलावा कैमरा मोड्स, अगर आपको मोर पैनल चाहिए या मोर टैब चाहिए, टैब में आपको स्लाइड करना पड़ता है, पैनल में डायरेक्टली ऊपर से ओपन हो जाता है, तो इसका भी ऑप्शन दे दिया गया है। कलर्स वगैरह चेंज करने का ऑप्शन एंड साउंड चेंज करने का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है। जैसे कि टैब ऊपर करूंगा तो आप देख सकते हो सारे जितने भी यहाँ पे मोड वगैरह थे ये सब इसके अंदर देखने को मिलते हैं। 64 मेगापिक्सल मोड आपको मिल जाएगा, नाइट मोड मिल जाएगा। वीडियो का ये सिंपल मोड मिलता है आपको, इसके अंदर कोई अलग से चीज नहीं है। 4K 30 FPS तक आप वीडियो रिकॉर्डिंग इसके अंदर कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के, तो ये भी एक अच्छी चीज मिल जाती है। कुछ यहाँ पे सैंपल्स दिखाऊं जो कि मैंने पे क्लिक करी है और कैमरा क्वालिटी जैसे कि सिमिलर थी MIUI 11 में वैसी ही मिलती है, इसमें कोई ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं किए गए हैं और कैमरा क्वालिटी भी अच्छी है, कोई ऐसी प्रॉब्लम आपको नहीं देखने को मिलेगी एज सच, तो ये भी एक अच्छी चीज यहाँ पे आपको मिल जाती है। तो ये सब चीज तो हो गई यहाँ पे जो आपको देखने को मिलती है। उसी के अलावा आपको दिखा दूं तो फोन एप्लीकेशन आपको ये सिंपल वाला इस तरीके से मिल जाएगा और अगर मैं आपको यहाँ पे कॉल करके दिखाऊं तो ये इस तरीके से बैक में यूआई वगैरह देखने को मिलता है, सिमिलर कोई भी दिक्कत नहीं है। मैसेजिंग में चलें तो यहाँ पे आपको नया वाला मैसेजिंग देखने को मिल जाएगा, जिसमें मैसेज, प्रमोशन और फाइनेंस के करके तीन कैटेगरी में डिवाइड इसको कर दिया गया है, जहां पे आपको प्रमोशन मैसेज दिखाएगा और यहाँ पे आपका बैंकिंग वाला कोई भी मैसेज आता है तो इसको अलग अलग कैटेगरी में करके दे दिया जाता है। तो ये भी एक काफी कूल ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है आपको। उसी के अलावा इस अपडेट में आपको यहाँ कैलेंडर ऐप में भी नया अपडेट देखने को मिलता है।
अगर मैं आपको यहाँ पे कैलेंडर ऐप दिखाता हूँ तो ये सबसे ऊपर आप देख सकते हो, तो इसमें भी नया वाला कैलेंडर ऐप देखने को मिल जाएगा जहाँ पे आपको एनिमेशन वगैरह में चेंज देखने को मिलता है। एंड उसी के अलावा आपके यहाँ पे जो भी डेट है उसमें आपको वेदर वगैरह भी दिखाता है, तो इस चीज़ को भी आप यहाँ पे देख सकते हो, उस तरीके से एक्सपेंड करके ये भी कर सकते हो, तो इसका भी अपडेट इसके अंदर आ जाता है। बात कर लेते हैं गैलरी ऐप के अंदर, तो जी हाँ, गैलरी में भी आपको अपडेट मिल जाता है, जिसमें आपको यहाँ पे तो सबसे पहले बोका वगैरह एडजस्ट करने का, स्टूडियो लाइटिंग लाइटिंग का जो कि आपने पहले देखा था वो सब मिलेगा। एंड यहाँ पे आप जाओगे तो स्काई मोड भी आपको नया वाला मिल जाएगा, ऑफिशियली कोई भी अपडेट करने की अलग से जरूरत नहीं पड़ेगी, जिसमें स्टैटिक और डायनेमिक मोड दोनों आपको देखने को मिलते हैं। आपको हालांकि इनको डाउनलोड करना होगा, तो इसके बाद आप इसको अप्लाई कर पाओगे। एंड आपको फिल्टर्स में आपको यहाँ पे क्लासिक वगैरह के फिल्टर्स वगैरह भी मिलेंगे एंड मूवी मोड के भी फिल्टर मिलेंगे। कलर फोकस वाला आपको ये ऑप्शन मिलता है जिसमें बैकग्राउंड आपका ब्लैक एंड व्हाइट हो जाता है और जो आपका सब्जेक्ट है वो कलर में रहता है, तो ये भी एक काफ़ी कूल ऑप्शन इसके अंदर ये सब आपको देखने को मिल जाता है। गैलरी ऐप के अंदर परफेक्टली फाइन वर्क यहाँ पे कर रहा है और ये भी एक अच्छी चीज़ है। फिलहाल के लिए वीडियो एडिटिंग के लिए अभी नया वाला टूल नहीं आया है जो कि आप देख सकते हो, और वीडियो एडिटिंग I think थोड़े टाइम के बाद ही आएगा और फ्यूचर में हो सकता है मे बी आपको देखने को मिल जाए। और एक चीज़ आपने और नोटिस करी नहीं करी कि इसके अंदर आपको यार नया वाला एनिमेशन वगैरह सब इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। जितने भी ऐप यहाँ पे आप देख सकते हो सभी में आपको ये नए एनिमेशन देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये सब जो चीज़ हो गई छोटे मोटे ऐप्स की। अब यहाँ पे सेटिंग में चलें तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे सारे ऑप्शन सिमिलर मिलते हैं। और एक चीज़ और आपको बता दूं कि देख लो वाईफाई कनेक्टेड है एंड वाईफाई के साथ साथ आपको यहाँ पे मैं हॉटस्पॉट भी ऑन करके दिखाता हूं, तो दोनों यहाँ पे साइमल्टेनियसली एक साथ वर्क कर रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के, और आप यहाँ पे देख पाओगे दोनों अच्छे से चल रहे हैं, तो ये भी कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं देखने को मिलती है। थोड़ा सा बैक जाएंगे तो लॉक स्क्रीन के अंदर आपको यहाँ पे कोई नई चीज नहीं है। ग्लैंस फॉर मी और लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट में आपको नया ये क्लॉक फॉर्मेट देखने को मिल जाता है और ग्लैंस फॉर मी आपका यहाँ पे चलता हुआ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, जो कि एक काफी अच्छी चीज है। एंड डिस्प्ले में अगर आप यहाँ पे चलोगे तो कलर स्कीम वगैरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसी के अलावा रीडिंग मोड वगैरह का भी मिल जाएगा एंड डार्क मोड 2.0 भी आपको इसके अंदर मिल जाता है, जिसकी मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी लेकिन दे दिया गया है। तो एंड्रॉइड 10 के जितने भी डिवाइस होंगे मोस्ट प्रोबेबली सब में आपको ये मिलेगा, जिसमें आपका ये कॉन्ट्रास्ट वगैरह ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाता है, ये सबका भी ऑप्शन इसके अंदर देखने को मिलता है। और आपकी जो वॉलपेपर है वो भी डार्क मोड के हिसाब से एडजस्ट होती है। अब आ जाए टेक्स्ट साइज में, तो टेक्स्ट साइज का सिंपल ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको कोई भी विड्थ वगैरह चेंज करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। एंड सिस्टम फॉन्ट भी आपको वही सिंपल पुराना वाला ही देखने को मिलता है, रोबोटो, इसमें भी कोई चेंजेस नहीं आए हैं। उसके अलावा आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर की और नोटिफिकेशन शेड की सेटिंग यहाँ पे मिलती है, जिसमें आप यहाँ पे नया कंट्रोल पैनल को हटा भी सकते हो, पुराने को सिंपल यूज कर सकते हो, जो कि आपको इस तरीके से मिलता है। तो ये भी चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी है। नोटिफिकेशन वगैरह में कोई चेंज नहीं है। होम स्क्रीन में अगर हम चलें, उससे पहले आपको साउंड दिखा दूं तो साउंड में भी कोई चेंजेस नहीं रहते हैं, वही MIUI 11 वाले हैं, कोई भी नई चीज़ नहीं आई है। होम स्क्रीन में अब यहाँ पे चलते हैं तो होम स्क्रीन में आपको सबसे पहले ऑप्शन तो ऐप ड्रॉअर का ऑफिशियली इसके अंदर मिल ही जाएगा एंड नीचे आपको ऐप ड्रॉअर का ऑप्शन एंड ऐप वॉल्ट बंद करने का ऑप्शन भी इसके अंदर मिल जाता है, काफ़ी अच्छा है।
थोड़ा सा नीचे आओगे तो आइकन साइज छोटा बड़ा करने का ऑप्शन एंड आपको होम स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन। उसी के अलावा आपको ग्लोबल आइकन एनिमेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसमें जो आइकन एनिमेशन MIUI 12 में आए हैं वो जितने भी आपके ऐप होंगे सबके अंदर थोड़े थोड़े देने की कोशिश करेगा। मेमोरी स्टेटस और शो सजेशन वगैरह का ऑप्शन मिलता है। तो ये सब चीज़ भी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है। थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे तो अब हम आपको यहाँ पे पासवर्ड एंड फेस अनलॉक का ऑप्शन मिलता है और फेस अनलॉक इस बार आप दो फेस अनलॉक यहाँ पे ऐड कर सकते हो, दो फेस एक साथ मैंने यहाँ पे ऐड करा हुआ है। आपको यहाँ पे दिखाता हूँ अपना फेस, देख लो तुरंत डिटेक्ट कर लेता है और काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। इसको लॉक स्क्रीन वाले को हटा के फिर से आपको दिखाता हूँ तो देख सकते हो तुरंत यहाँ पे ले लेता है और तुरंत यहाँ पे अनलॉक हो जाता है। काफ़ी कूल चीज़ यहाँ पे देखने को मिली है। प्राइवेसी प्रोटेक्शन वाला नया ऑप्शन देखने को मिलता है, हालांकि इसका कोई ज़्यादा फायदा मुझे दिख नहीं रहा है क्योंकि इसका जो मेन ऑप्शन था वो इसमें नहीं देखने को मिलता है, जिसमें अगर बैकग्राउंड में आपका कोई भी एप्लीकेशन माइक लोकेशन वगैरह यूज़ कर रहा है तो उसका छोटा सा आइकन ऊपर आपको दिखाता है। वो ऑप्शन यहाँ पे ग्लोबल रोम, इंडियन रोम सभी में से हटा दिया गया है, सिर्फ वो चाइनीज रोम में ही देखने को मिला था, तो इसके अंदर भी वो आपको नहीं मिलता है। तो ये चीज़ एक कॉमन है, कुछ नहीं है, तो इसको आप छोड़ सकते हो। एडिशनल सेटिंग में आपको फुल स्क्रीन डिस्प्ले में जैसे मैंने आपको बताया ये बार का ऑप्शन मिलता है, आप इसको बंद भी कर सकते हो और चालू भी कर सकते हो, तो ये भी चीज़ मिलती है। और साइड से आप यहाँ पे वेक करोगे तो गूगल असिस्टेंट भी आपका आ जाएगा, तो ये भी आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। तो देख सकते हो गूगल असिस्टेंट भी आपका एक्टिवेट हो जाता है। हालांकि ये गूगल असिस्टेंट को बंद करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है, जो कि बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग है, कभी कभी ये ऐसा रहता है तो वो अच्छा नहीं लगता है। उसी के अलावा थोड़ा नीचे आ जाए तो आपको डिजिटल वेलबींग वगैरह का ऑप्शन मिलता है। उससे नीचे आपको स्पेशल फीचर्स मिल जाते हैं, जहां के आपको पुराना वाला गेम टर्बो मिलता है, कोई नई चीज़ उसमें नहीं है। नया वीडियो टूल बॉक्स मिल जाता है, जिसको मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि आप इसमें बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन को चला सकते हो और इसका भी काफ़ी अच्छा यूज़ मिलता है। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं एक बार गैलरी ऐप में, और गैलरी ऐप के अंदर आपको यहाँ पे दिखाता हूँ किस तरीके से। तो यहाँ पे आप स्लाइड ऊपर कर सकते हो, तो ये देख सकते हो इस तरीके से साउंड एनिमेशन, स्क्रीनशॉट, कास्ट वगैरह का, और यहीं से डायरेक्टली आप पिप मोड में भी इसको ओपन कर सकते हो। इसको मैं अभी आपको आगे दिखाता हूँ। उसी के अलावा आपको नीचे अब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा फ्लोटिंग विंडो, जो कि इसका मेन हाईलाइट फीचर आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप कोई भी ऐप को इस तरीके से डायरेक्टली ड्रॉप भी कर सकते हो जो ऐप सपोर्टेड रहता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से आपके विंडो में वर्क भी होता रहेगा। इवन पबजी को भी आप यहाँ पे ड्रॉप ड्रॉप कर सकते हो। मान लो कोई मैसेज वगैरह आया, आप बैकग्राउंड में आए, पबजी को यहीं छोड़ दिया, आपका पबजी रन होता हुआ मिलेगा आपको। और अगर आपको इसको वापस खोलना है, इस पर आप टैप करो, इसको फुल स्क्रीन पे भी कर पाओगे। और उसी के अलावा अगर आपको बंद करना है इसको बाई चांस, तो आपको सिंपली इसको इस पर टैप करके ऊपर कर देना है, ये आपके लिए बंद हो जाएगा। तो ये भी ऑप्शन आपको इसके अंदर फ्लोटिंग विंडो का मिल जाता है। फिलहाल अच्छे से वर्क कर रहा है। उसी के अलावा आप देख सकते हो लाइट मोड का भी ऑप्शन दे दिया गया है, जिसमें आइकन्स वगैरह बड़े हो जाते हैं ताकि आपको देखने में कोई दिक्कत ना आए। तो ये सब का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। उसी के अलावा नीचे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन एंड लोकेशन वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कौन कौन से ऐप को लोकेशन एक्सेस वगैरह है, तो ये भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स तो देखने को मिले हैं। मोस्टली जितने फीचर्स एक्सपेक्टेड थे कि आपको ग्लोबल में आएंगे, इंडिया रोम में आएगा, वो सब आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं बात करूं स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तो आपको इसमें सिक्सटी एफ पी एस वगैरह अभी तक कुछ भी नहीं देखने को मिला है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे देखनी होगी, थर्टी एफ पी एस तक ही देखने को मिलता है, तो ठीक ठाक आपको यहाँ पे ये मिल जाता है। फिलहाल के लिए तो ये अपडेट में आपको देखने को मिलता है। एंड अगर मैं बात करूं पबजी की तो वो जैसे MIUI 11 में आपको देखने को मिलता था, सेम सेटिंग सेम परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, कोई ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है। हालांकि MIUI 11 में भी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा था, उसमें भी कोई लैग वगैरह मुझे तो फिलहाल नहीं देखने को मिला था। तो ये एक अच्छी चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाती है कि ज़्यादा छेड़छाड़ करके आपको लैग करने का नहीं दिया है। फिलहाल तो इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ वोल्टी और वी वो वाईफाई कॉलिंग वगैरह सब अच्छे से वर्क कर रही है। अभी यहाँ पे देखना होगा कि हो सकता है कोई बग्स आने वाले टाइम में देखने को मिल जाएं, क्योंकि अभी मैंने एकदम ज़रा सी टेस्ट करा है और आपके लिए यहाँ पे वीडियो बना दी है। तो अभी आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। अगर इसको आपको ऑफिशियल अपडेट करना है अपडेटर ऐप के थ्रू, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा और वेट करना पड़ेगा, मुझे लगता है एक हफ्ते के आसपास, तब आपको यहाँ पे मिल जाएगी। फिलहाल तो ये बीटा टेस्टर के लिए है, अगर आपको अपडेट करना है तो आप टी डब्ल्यू आर पी के हेल्प से इसको अपडेट कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के, तो वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अभी ऑन हुआ है तो देख सकते हो कट कट, तो ये पबजी की भी दिक्कत रहती है। सेटिंग में आपको यहाँ पे दिखाता हूँ तो ग्राफिक्स देख सकते हो, एच डी आर अल्ट्रा मिल जाता है। ये तो यार वन प्लस नॉर्ड में भी नहीं मिलता है, जो कि नोट 8 प्रो दे देता है, और काफ़ी अच्छे से देख सकते हो, स्मूथ रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। आप बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में आपको और क्या-क्या चीज़ देखनी है इस रूम में, क्या-क्या चीज़ जो है जो मैं टेस्ट करूं, उसके लिए मैं वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। पबजी की डेडिकेटेड वीडियो चाहिए उसके लिए बना दूंगा। सब चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। उसी के अलावा अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो वो भी कर सकते हो। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो वहां पे भी मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, पूरा सत्रह मिनट का आई थिंक वीडियो बन गया है। तो take care, bye bye, see you ना नेक्स्ट वीडियो।